काटेजान इंडस्ट्रिल एरिया में भारती ट्रेडर्स बोलके एक बैट्रीस का कारोबार करने के एक कंपनी है वो कंपनी में 28 के नाइट एक चोरी हुआ बड़ा बोलके इंफर्मेशन के हम लोगों पुलिस पुरा वहां गए 50 लैक नेट कैश में 50 लाग को चोरी करके गया बोलके इंफर्मेशन पहले हरीका और खैसा बाग गया उसका जो प्रिकाशन इस लिया उसके बारे में देखने के बाद हमारे को यह मालूम पड़ी कि एक पुरा आर्गनाइजड वे में करा एक पुरा ग्यांग बोलके जब CCS, शम्शापाद, राजननगर, साइबराबाद का क्राइमस बीसीपी नर्समा साथ और मैल अर्देवपली, इंस्पेक्टर, डिये सब लोगों मिलके बहुत मेहनत करे ते 10 दिन के लिए आज इसमें 4 अदमे को फखडा गया और 16,16,16 रूपई नेट कैश सीज करें, बाकी का अदमे भी और बाकी का मने भी सीज करतें ये डिटेक्ट होने के बाद हमार को ये मालूम पड़ा, ये ग्यांग इससे पहले भी अतापूर लिमिट्स में आटेंशन डैवर्शन एक करके 9 लैक रूपीज ले गए थे, वो केस में लोगों अरस्थ होके बाहर आने के बाद, दस लोगों मिलके कटा, 9 लोगों ने कटा बने है, प्लान करे, वो लोगों क्या साँचे बढ़त हो, ये इंडस्टिल एरिया में कैश ट्रैंजक्शन से चोरी करना इजी बोलके, एक इंफर्मेशन लगा लिए, दो अदमी को खाली वो वर्कर्स जो फैक्टरिस में काम करते हुए, रोज बाहर आते रहते हैं, वो लोगों के साथ को इंफर्मेशन लिए, इसके पीछे पूरा 11 लोगों है, जो लोगों तो इंफर्मेशन दिये, नाइन लोगों पूरा फिजिकल इंवाल्वमेंट है, वो लोगों ये प्लान करने के बाद जब इंफर्मेशन मिला, एक कंपनी में 50 लाग आया, एक दिन ना दो दिन यहीं रहेगा बोलके इंफर्मेशन आने के बाद, एक मेडिकल शाप में ब्लैक मास्क से फेस मास्क पर करे थे, एक ट्राइवल्स का के पास जाके एक हिनोवा हाईर के किराई पे ले लिए, और दो मोटर सेकल उनका, एक पूरा पूरा एक कारिका से प्लान करके ही, वो लोगों दो बजे वहाँ पहुंचे, एक अदमी गेट कोद के अंदर गया था, तोड़ने के बाद, कुफल सब लोगों अंदर गये थे, पाचास लोगों लाक रूपए पूरा बीरवा से चोरी करके ले गये थे, वो लोगों को, और मॉनिंग सिख्सों क्लाक, वो फीन बजे करे, साड़े छे को वो इटोवा उसको रिटन कर दिये, अभी तक वो ट्राविल्स वाल है, कुब नहीं म इस लीड करने के वो स्ट्राइस आ गए परे थे वो लोगों, यह आर्गनाइजड ग्यांग है, इससे पहले भी कैसे साइन के उपर, अगर फुरा एंग्मेरी करने के बाद, और बाकी लोगों को पकड़ने के बाद, इस पर पीडियाक्ट लगाने के कोशिश करते हम लोग अगर फिट हुआ तो वो लोगों को, और मैं यह कंपने वालों को और यह ट्राइवल्स लोगों को मैं अभी एक बोलना चाह रहा हूं, यह अना काउंटेड मनी, ऐसा पचास लाक एक करोड लाके वहां कंपनिस में रखना, उसका सेकुरिटी नहीं रहता वहां, सेकुरिट गाड भी नहीं रहता, खाली दो वरकरां जो रात में वहां राते हैं, वो लोगों सोते रहते हैं, उसका उतना सेकुरिटी नहीं बस होती, वो अनकाउंटेड मनी का ट्रांसेक्शन बंद कर रहे हैं, इसलिए यह केस में पचास लाक भी यह अनकाउंटेड दो ही लोगों वहाँ रखे ना इसलिए एकेस भी आईटी डिपार्ट्ट्ट्ट इंकम टैक्स डिपार्ट्मेंट को लिख रहे हैं हम लोगों अब से यह कार्णल ऑन इंडर्स्ट्रिल एरिया में अगर कोई भी अनकाउंटेड मनी सा इसा कारोबार करना है तो हम भी इंफरमेशन रखते है नेंबर वन नेंबर टू यह ट्राइवल्स का कंपनीज हम किनकू बोले तो उनको एक दस दाजा राजा आता बोलके ज्यादा पैसे लेके उनका इसे भी प्रूफ नहीं लेके किनकू भी ऐसा देके और यह क्राइम में अगर वह वेहिकल इन्वाल हुआ तो वह ट्राइवल प्राइवल्स को भी इसलिए किसी आलस से भी जो अदमी को कांविडेंस नहीं है जो अडमी का आईडी प्रूफ की तरह से नहीं दे सकते हो लोगों को गाड़िया नहीं देना तो क्राइम में इन्वाल हुआ तो वो लोगों का भी तकलिव उठाना पड़ेगा इसलिए करता हूं क्योंकि दस दिन रात पर वो लोगों काम करके लाए थे केस डिटेक्टर